हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम लोग जानेंगे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा पर 10 आसान वाक्य। तो आओ शुरू करते हैं। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा। भारत का राष्ट्रीय ध्वज का नाम तिरंगा है, जिसमें तीन रंग की पट्टियां होती है, सफ़ेद, केसरिया और हरा। झंडे की सफ़ेद पट्टी में एक अशोक चक्र होता है। यह नीले रंग का होता है और इसमें 24 तीलियां होती हैं। तिरंगा झंडा को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था। केसरिया रंग वीरता, दृढ़ता और बलिदान का प्रतीक है। सफ़ेद रंग शुद्धता, पवित्रता और सत्य का प्रतीक है। हरा रंग विश्वास, उत्पादन और हरियाली का प्रतीक है। अशोक चक्र निरंतर रूप से आगे बढ़ने का प्रतीक है। हमारा राष्ट्रीय ध्वज हमारे गौरव का प्रतीक है। राष्ट्रीय ध्वज शांति और सद्भाव से रहने का संदेश देता है। तो आप इस तरह से राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा पर 10 आसान पंक्तियाँ लिख सकते हो हिंदी में। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल बटन दबाकर ऑल पे सेट ज़रूर करें। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए friends bye bye, take care.